हेलो फ्रेंट्स आज हम बनाएंगे मचली के अंडे के भूर जी बहुत ही सिंपल तरीकी से बनाएंगे और बहुत जटपड बन जाता है कम मसाल की सद बनाएंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी रेसिपी तो यहां पर मैंने एक कड़े गरम कर लिया है उसमें मैं सरसो क कि अटल डाल दिया 2 टीसपून और इसका अच्छी तरह से गरम होने देंगे अच्छी तरह supposedly कर लेंगे इसके ब़ूर्च संदातरा कर लेंगे तो यहां पर यह प्याज भून चुका है, अच्छी तरह से सौप्ट हो चुका है, तो अभी हम डालेंगे टमाटर, तो मैंने दो मीडिम साइज के टमाटर ले लिया था, इसको भून लेते हैं, और इसको पकाएंगे टमाटर को सप्ट होने तक, तो उसके पहले हम कुछ मसाल आड़ नहीं करना है, बस इतने सी मसाले से हम इसको भून लेंगे, ड्राय लग रहा है, तो थोड़ा सा पानी एड़ कर लेना, तो यहां पर लोटू मीडियम प्लेम पर इसको भून लेंगे, टमाटर सब्ट होने तक, या फिर 5-7 मिनिट तक इसको भून लेंगे, तो मैस कर लिया है मैंने, उसको डाल देंगे, और अभी यहां पर हम डालेंगे धनिया की पती, धनिया की पती डालने से अच्छा सा फ्लेवर आएगा, तो इसको डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे हम, तो मचली के अंडे को मैस करना बहुत ही ज़रूरी है, मार्केट में जब ह मिनिट तक, तो यह देखिए, मिक्स कर लिया है मैंने, अब ढ़क के पकाएंगे, नर्मल चिकन के अंडा से यह थोड़ा सा टाइम लगता है पकने में, तो थोड़ा सा इसको वक्त लगता है, तो टाइम लेकी इसको पकाएगा, तो यहां पर देखिए, चेक कर लेते हैं, तो देखिए यहाँ पर नीचे का अंडा पक चुका है उपर का कच्चा है अभी भी तो इसको पकाना और भी जरूरी है तो अभी ढखेंगे नहीं इसे ही खुला रखके हम भूनेंगे लो टू मिडियम प्रेम पर कंटिनियसली भूनेंगे तो यह थोड़ा सा भी स्टिकी जि और थोड़ा सा वाइट कलर का हो गया है तो इसका मतलब यह प्लक चुका है तो देखिए कितना असान है बनाना बहुत ही जटपट बन गया सिंपल तरीके से तो यह रेसिपी एक बर आप जरूर कीजिएगा और अगर मेरी रेसिपी पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब स जरूर कीजिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर थैंक्स पर वाचिंग थैंक यू